Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि घर के मंदिर में हमें कौन सी चीज़ें नहीं करनी चाहिए। हर व्यक्ति के घर में मंदिर तो होता ही है, क्योंकि सनातन धर्म में यही परंपरा है। जब भी कोई व्यक्ति घर बनाता है तो मंदिर के लिए खास जगह बनवाता है। आध्यात्मिक दृष्टि से घर में बना मंदिर या पूजा स्थल सकारात्मक ऊर्जा का केंद्र होता है, जहाँ बड़ी से बड़ी समस्या का सामना करने की शक्ति प्राप्त होती है। इसलिए घर में मंदिर में वास्तु का खास ख्याल रखना चाहिए। आज हम आपको कुछ ऐसे ही vastu tips बताने वाले हैं जो घर के मंदिर से जुड़े हैं। घर के मंदिर की सही दिशा। वास्तु में बताया गया है कि घर के मंदिर की दिशा हमेशा ईशान कोण या उत्तर दिशा में होना चाहिए। इसके अलावा भगवान की मूर्ति को इस प्रकार रखें कि आपका मुंह भगवान की तरफ हो। मंदिर में खंडित मूर्ति। मंदिर में कभी भी खंडित मूर्ति नहीं रखनी चाहिए। वास्तु के अनुसार खंडित मूर्ति मंदिर में रखना शुभ नहीं माना जाता। इसके अलावा देवताओं की फटी तस्वीर भी ना रखें। अगर ऐसी तस्वीर है तो उन्हें पानी में प्रवाहित कर दें। इसके अलावा मंदिर में किसी मृत व्यक्ति की तस्वीर भी नहीं रखनी चाहिए। मंदिर को हमेशा खुली जगह पर बनाएं। मंदिर को हमेशा खुली जगह में बनाएं तथा मंदिर को सीढ़ी के नीचे, शौचालय के बगल में, बेसमेंट तथा बेडरूम में ना बनवाएं। घर के मंदिर में अधिक फोटो। घर के मंदिर में एक देवता की अधिक फोटो ना लगाएं तथा भगवान के रौद्र रूप की तस्वीर भी ना लगाएं, यह शुभ नहीं माना जाता। घर में मंदिर के लिए रंगों का चुनाव। यदि आप घर में मंदिर के लिए रंगों का चुनाव कर रहे हैं तो हमेशा हल्के रंगों का चुनाव करें। मंदिर में हल्के रंग शुभ माने जाते हैं तथा अधिक गहरे या काले रंग का प्रयोग ना करें। अधिक बड़ी मूर्ति। घर के मंदिर में कभी भी अधिक बड़ी मूर्ति नहीं रखनी चाहिए। वास्तु के अनुसार पूजा गृह में नौ अंगुल तक की मूर्ति रखना शुभ माना जाता है।